Hello everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Fortis Healthcare की। इनके ऊपर US बेस्ड एक ट्रस्ट ने लीगल केस किया है और Damages में 6.5 बिलियन US डॉलर मांगे हैं। तो इस टॉपिक को हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि क्या करंट प्राइस पे आपको Fortis Healthcare का शेयर लेना चाहिए या नहीं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए कि भाई Fortis Healthcare करती क्या है, तो ये भारत की one of the largest health care organisation है और ये integrated health care services provide करती हैं भारत में। और अगर इनकी फैसिलिटीज की बात की जाए तो इनकी 36 healthcare facilities हैं, अगर हम जो इनके प्रोजेक्ट अंडर development है उसको भी इंक्लूड करते हैं। 4000 के आसपास इनके operational beds हैं और 400 से ज्यादा इनके diagnostics सेंटर हैं, अगर इनकी JVs यानी कि जॉइंट वेंचर्स को भी इंक्लूड किया जाए। और अगर इनकी प्रेजेंस की बात की जाए तो ये भारत, UAE और Sri Lanka में प्रेजेंट हैं। इनके लगभग 23,000 के आसपास एम्प्लॉइज हैं और इनकी पेरेंट कंपनी है IHH, जिन्होंने कि 2018 में Fortis Healthcare में 31% के आसपास का controlling stake एक्वायर किया था। और IHH की अगर बात की जाए तो ये साउथ ईस्ट एशिया के one of the largest operator हैं प्राइवेट हॉस्पिटल के। इनके लगभग 80 हॉस्पिटल्स हैं 10 कंट्रीज में। और इनकी अगर मेन मार्केट की बात की जाए तो मलेशिया, सिंगापुर, टर्की, India और ग्रेटर चाइना जिसमें कि हांगकांग भी आता है वो हैं। और अब अगर बात की जाए लेटेस्ट development की कि भाई Fortis Healthcare में हुआ क्या है, तो US बेस्ड एक ट्रस्ट है, उन्होंने Fortis Healthcare और दूसरी कुछ कंपनीज के अगेंस्ट एक कंप्लेंट फाइल करी है और इसमें Fortis के जो प्रमोटर हैं IHH वो भी इंक्लूडेड हैं। और उन्होंने इनके ऊपर आरोप लगाया है कि इन्होंने Copyright इन्फ्रिंजमेंट, यानी कि Copyright इन्फ्रिंजमेंट होता है जबकि कोई और किसी और का काम अगर आप रिप्रोड्यूस, डिस्ट्रीब्यूट, परफॉर्म और पब्लिकली डिस्प्लेड करते हैं, जो कि एक Copyright वर्क है, और उस, उसका जो ओरिजिनल ओनर है उससे आप परमिशन नहीं लेते हैं, तो इनके ऊपर Copyright इन्फ्रिंजमेंट का आरोप है। इसके अलावा टॉर्शियस इंटरफेरेंस विद कॉन्ट्रैक्ट्स, जिसमें कि कोई इंटेंशनली या इम्प्रॉपरली किसी कॉन्ट्रैक्ट की परफॉर्मेंस के साथ इंटरफेयर करता है, तो वो आरोप लगाया है और कुछ अन्य आरोप लगाए हैं। और इनसे Damages में 6.5 बिलियन US डॉलर के आसपास मांगा है, तो लगभग इंडियन रुपीस में हम बोल सकते हैं 50,000 करोड़ के आसपास। और जो ये US की ट्रस्ट है इसका नाम है Emcor Investcure private capital trust limited. इन्होंने जो ये केस या कंप्लेंट फाइल की है इसमें 28 डिफेंडेंट्स हैं, यानी कि 28 कंपनीज या लोगों के अगेंस्ट इन्होंने Case file की है। इसके अलावा 21 इसमें नॉन पार्टी डिफेंडेंट्स हैं, जिसमें कि Fortis Healthcare और IHH Healthcare Berhad भी इंक्लूडेड हैं।
और ये जो कंप्लेंट है ये यूनाइटेड स्टेट्स की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट न्यू जर्सी में फाइल की गई है। इसको Fortis Healthcare ने अपनी स्टॉक एक्सचेंज की फाइलिंग में बताया है। और IHH Healthcare Berhad जैसे हमने डिस्कस किया, ये होल्डिंग कंपनी है Fortis health promoter northern TK venture PT limited की। और Fortis Healthcare ने बोला है कि भाई अभी इनके इनको जो कंप्लेंट की कॉपी है वो नहीं मिली है। हेग कन्वेंशन के अंतर्गत अगर कोई भी जो लिटिगेंट्स हैं, यानी कि जो पार्टीज लॉ सूट में इन्वॉल्व हैं, वो अगर देश के बाहर रहती हैं या देश के बाहर से ऑपरेट करती हैं तो उनको डॉक्यूमेंट सर्व करने होते हैं। तो उसके अनुसार अभी Fortis Healthcare को इनको प्रॉपर जो डॉक्यूमेंट्स है वो नहीं मिले हैं, तो इन्होंने अभी तक ये अपडेट दी है। इसके अलावा अगर बात की जाए कि भाई Fortis इसके बारे में क्या कह रहा है कि क्या इससे कोई उनके ऊपर फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन हो सकता है, तो Fortis Healthcare ने कहा है कि जो अभी तक उन्होंने लीगल एडवाइस ली है इस मैटर पे, तो उनसे लगता है कि उनके पास स्ट्रॉन्ग ग्राउंड्स हैं कि जो ये भी कंप्लेंट है इसको वो डिसमिस करा पाएंगे, और उसकी वजह से उनको नहीं लगता कि कोई भी फाइनेंशियल या ऑपरेशनल इम्प्लीकेशन कंपनी के ऊपर आ सकता है। हालांकि इन्होंने बोला है कि जब इनको जो कंप्लेंट की कॉपी है वो सर्व की जाएगी एज पर एप्लीकेबल लॉ, तब ये नेसेसरी लीगल एक्शन लेंगे ताकि ये जो भी कंप्लेंट या सूट फाइल किया गया है उसको डिसमिस करा पाए under the relevant provision of law. और इसके अलावा कंपनी ने ये बोला है कि एट दिस पॉइंट अभी इसका क्या डैमेज होगा, जैसे कि 6.5 बिलियन US डॉलर बोला जा रहा है, तो उन्होंने कहा है कि उसमें 28 जैसे पार्टियां डिफेंडेंट्स इंक्लूडेड हैं, 20 से ऊपर नॉन पार्टी डिफेंडेंट्स हैं, तो इनके ऊपर एक्चुअली कितना आरोप लगाया गया है, डैमेजेस मांगे गए हैं, वो अभी डिटरमाइन करना मुश्किल है। तो अभी इनिशियल स्टेज है, कंपनी को जब इनको कॉपी मिलेगी तब देखना होगा, लेकिन अभी तक कंपनी का मानना है कि इनके पास स्ट्रॉन्ग ग्राउंड है कि ये इस कंप्लेंट को डिसमिस करा पाएंगे। और अब अगर बात की जाए कि क्या करंट प्राइस पे हमें Fortis Healthcare का शेयर लेना चाहिए या नहीं, तो सबसे पहले अगर हम इनके शेयर की पास्ट परफॉर्मेंस देखें तो पिछले तीन साल में इन्होंने 107 परसेंट के आसपास की बढ़िया रिटर्न दी है, पिछले एक साल में भी 61 परसेंट की बढ़िया रिटर्न रही है। हालांकि पिछले एक वीक में इनका शेयर लगभग साढ़े छह परसेंट तक नीचे गिरा है, तो हो सकता है कि जो ये केस किया गया है उसका कुछ असर इनके शेयर प्राइस में पिछले एक वीक में रिफ्लेक्ट हुआ है। हालांकि कल जब ये मीडिया में न्यूज आई थी तो इनके शेयर ने ठीक ठाक परफॉर्म किया, ये ग्रीन में बंद हुआ। और अगर हम Tickertape के प्रेडिक्टिव एनालिसिस को देखें तो वो इसका एवरेज प्राइस 317 बताते हैं, हायर साइड पे 345 और लोअर साइड पे 238। जो कल की क्लोजिंग हुई है वो 289.4 पे हुई है, तो हम ये कह सकते हैं कि अभी अपने एवरेज टारगेट प्राइस से नीचे पे अवेलेबल है, तो प्राइसिंग ठीक ठाक लगती है। और अगर हम इनके फंडामेंटल्स और पीयर्स एनालिसिस को देखें तो एक small to mid cap company बोली जा सकती है, लगभग 22,000 करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटलाइजेशन है।
पी और पीबी रेशियो यानी इनका जो वैल्यूएशन अगर इनके पीयर्स के कंपैरिजन में देखें तो काफी अट्रैक्टिव लगता है, क्योंकि बाकी सबका लगभग पैंसठ से पिचासी के बीच में है और इनका 49 की पी के साथ ही ऑपरेट करते हैं। हालांकि ये लॉस मेकिंग कंपनी है, पिछले फाइनेंशियल ईयर में इनको 103 करोड़ का लॉस हुआ था, उसकी वजह से इनकी रिटर्न ऑन इक्विटी नेगेटिव है। लेकिन अगर हम पिछले छह महीने की बात करें यानी कि लास्ट दो क्वार्टर की जिसमें कि इन्होंने रिजल्ट पब्लिश किए हैं, तो वहां पे इनको प्रॉफिट हुआ है। तो हो सकता है कि इस फाइनेंशियल ईयर में ये अल्टीमेटली प्रॉफिटेबल हो जाए। अदरवाइज इनका डेट टू इक्विटी ठीक ठाक लगता है। और अगर मेरी पर्सनल ओपिनियन पूछी जाए तो मुझे लगता है कि अभी इसका प्राइसिंग ठीक है। अगर आपको इस सेक्टर में भरोसा है तो आप किसी भी करेक्शन पे अगर इसकी वजह से, जैसे जो ये Case file किया गया, अगर कुछ नेगेटिव सेंटीमेंट होता है और इसका शेयर गिरता है तो आप इसको ले सकते हैं। लेकिन आ, मुझे लगता है कि इसमें जो मार्केट लीडर है Apollo Hospital, जो कि लार्ज कैप कंपनी है, उसका शेयर ज्यादा अट्रैक्टिव है। हालांकि उसका वैल्यूएशन थोड़ा अभी हाई है, अगर उसमें ठीक ठाक करेक्शन आती है तो मैं मेरी फर्स्ट चॉइस वो होगा। लेकिन Fortis Healthcare को भी अगर आपको इस सेक्टर में भरोसा है तो कंसीडर किया जा सकता है। और वीडियो क्लोज करने से पहले मैं हमेशा की तरह डिस्क्लेमर दूंगा कि जो भी व्यूज थे वो मेरे पर्सनल थे। अगर आप Fortis Healthcare में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात कीजिए, उसके बाद अगर आपको ठीक लगता है तभी आप इसमें इन्वेस्ट कीजिए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.